शिक्षकों की छुट्टी में कटौती कर दी गई थी। तेईस छुट्टियों को काटकर ग्यारह छुट्टियाँ कर दी गई। शिक्षक दिवस पर बिहार सरकार ने शिक्षकों को एक बड़ा तोहफा दिया है। जी हाँ, बीते दिनों शिक्षकों की छुट्टी में कटौती कर दी गई थी। तेईस छुट्टियों को काटकर ग्यारह छुट्टियाँ कर दी गई थी, जिसका विरोध जो है वो शिक्षक लगातार जता रहे थे। हाथों में काली पट्टी बांधकर जो शिक्षक हैं वो इसका विरोध कर रहे थे। तो वहीं इसको लेकर बिहार की सियासत भी तेज हो गई थी। नीतीश कुमार पर तुष्टिकरण का आरोप भी लगने लगा था, लेकिन बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने इस कटौती को बिल्कुल भी सही बताया था। लेकिन अब एक बार फिर से शिक्षा विभाग जो है वो बैकफुट पर आ गई है और शिक्षकों के सामने शिक्षा विभाग ने घुटने टेक दिए और सीधे तौर पर जो छुट्टियों में कटौती की गई थी और उसके बाद जो अवकाश के नए कैलेंडर जारी किए गए थे, उस अवकाश के नए कैलेंडर को जो छुट्टियों में कटौती की गई थी उसको निरस्त कर दिया गया है। और माध्यमिक शिक्षा के निदेशक की ओर से एक चिट्ठी जारी की गई है, जिसमें सीधे तौर पर यह लिखा गया है कि जो भी अवकाश के लिए जो एक चिट्ठी निर्गत की गई थी उसको तत्काल प्रभाव से निरस्त किया जाता है। कहीं ना कहीं जिस तरह से लगातार शिक्षक विरोध कर रहे थे और साथ ही साथ जिस तरह से महिला शिक्षिकाओं को व्रत त्यौहार में काम करने में काफ़ी परेशानियां होती है। रक्षाबंधन में जब स्कूल खुले थे तो उसमें बच्चे भी, स्कूलों में बच्चे नदा, नदारत थे, सारे शिक्षक तो भले ही मौजूद थे लेकिन बच्चे नदारत थे। तो इन तमाम चीज़ों को देखते हुए शिक्षा विभाग ने एक बड़ा फैसला लिया और जो छुट्टियां हैं उसको पूरी तरह से रद्द करने का फैसला जो है, जो छुट्टियों में कटौती की गई उसको पूरी तरह से रद्द करने का फैसला जो है वो शिक्षा विभाग ने ले लिया। और इस संबंध में जो चिट्ठी है, जो पत्र है, वो भी शिक्षा विभाग ने कल देर शाम जारी कर दिया। यानी कि आज शिक्षक दिवस है और शिक्षक दिवस की पूर्व संध्या पर शिक्षा विभाग ने शिक्षकों को बड़ा तोहफा दिया है। कहते हैं कि सबसे बड़े अगर कोई होता है तो वो माँ बाप के बाद गुरु का स्थान होता है और ऐसे में गुरुओं को काफ़ी परेशानी हो रही थी शिक्षा विभाग के फरमान के कारण। जो के के पाठक ने जो फरमान जारी किया था, नीतीश सरकार ने जिस पर सहमति भी जताई थी, उनसे शिक्षकों को कहीं ना कहीं काफ़ी परेशानियां हो रही थी। और जो तेईस छुट्टियां हैं उनमें कटौती कर ग्यारह छुट्टियां कर दी गई थी। जीत तीजिया जैसे जो व्रत होते हैं जिसमें महिला जो होती है वो चौबीस घंटे निर्जला उपवास रखती है, उन तमाम छुट्टियों को भी रद्द कर दिया गया था। ले, लेकिन जब अब सरकार की नींद खुली है और सरकार ने उन छुट्टियों को एक बार फिर से वापस कर दिया है, यानी कि अब तेईस की तेईस छुट्टियां जो पर्व त्यौहार के दौरान शिक्षकों को मिलती हैं वो यथावत मिलेंगी। यानी कि उस दिन जो बिहार सरकार के जो तमाम सरकारी विद्यालय हैं वो पूरी तरह से बंद रहेंगे, पठन पाठन का कार्य जो है वो बंद रहेगा। लेकिन सरकार ने जो छुट्टियों में कटौती की थी उसकी ये वजह उन्होंने बताई थी कि 200 दिन प्राथमिक के लिए और 220 दिन माध्यमिक के लिए जो कक्षाएं हैं वो काफ़ी ज़रूरी है बच्चों को पढ़ाने के लिए। और ऐसे में जो अब छुट्टियों में कटौती की गई थी उसके खिलाफ जो लगातार विरोध हो रहा था, उसके बाद सरकार की नींद खुली और जो शिक्षकों की परेशानी है वो सरकार को अब दिखने लगी। और ऐसे में जो छुट्टियों में कटौती की गई थी उसको एक बार फिर से सरकार ने वापस ले लिया है। तो इससे कहीं ना कहीं शिक्षकों के अंदर खुशी का माहौल है। सहयोगी विकास के साथ विशाल भारद्वाज, HD News, पटना।